सर्वे भवन्तु सुखिनः। शिव उपदेश भाग पाँच। जो गुरु उपदेश के अनुरूप हो ग्रहण करे। कृत्रिम सुख की प्राप्ति कैसे दुख का कारण बनती है, इस संबंध में कुछ सत्य प्रसंग है। प्रथम उदाहरण, एक शीत प्रदेश में मच्छरों की दवा छिड़क कर सभी मच्छरों को मार दिया गया। तो कुछ समय पश्चात उस शीत प्रदेश में बिल्लियां मरने लग गई और चूहों की संख्या बढ़ने लग गई और फिर वहां पर प्लेग फैल गया। वहां फिर दूसरे स्थानों से बिल्लियां लाई गई और फिर चूहों पर पुनः नियंत्रण बढ़ गया और मच्छर वापस उत्पन्न हो गए। तो वहां के विद्वानों ने यह निष्कर्ष निकाला कि प्रकृति के विरुद्ध कार्य करने के कारण ऐसा हुआ है, और फिर भविष्य में वहां यह निश्चित हो गया कि प्रकृति की कार्यप्रणाली में हस्तक्षेप नहीं किया जाना चाहिए। यानी कि कुछ सुख मिला कि मच्छरों से मुक्ति मिल गई, लेकिन साथ ही दुख भी आन पड़ा, यानी कि प्लेग के प्रकोप का सामना करना पड़ा। दूसरा उदाहरण, एक यात्री के पैर में दर्द था। उसने ए.सी. कोच में लंबी यात्रा की और यात्रा समाप्त होने पर उस यात्री के पैर दर्द की पीड़ा बढ़ गई और उसे लंगड़ाते हुए भ्रमण करना पड़ा। यानी कि शीतल हवा का सुख तो मिला, लेकिन पैर दर्द की पीड़ा भी भोगनी पड़ी। तीसरा उदाहरण, पूर्व में महिला, पुरुष व बच्चे आदि सभी का स्वतः ही व्यायाम हो जाता था। आज बच्चे मोबाइल चलाने, वीडियो गेम खेलने, मूवी, धारावाहिक देखने में ही मगन रहते हैं और बाहर खेले जाने वाले खेलों से वंचित हैं, और इसीलिए बच्चों की भी तबीयत सही नहीं रहती। पूर्व में महिलाएं सिलवट्टे पर मसाला, चटनी आदि पीसती थी, दूर से पानी भरकर लाती थी। आटे के लिए चक्की का भी उपयोग घर पर ही किया जाता था। पुरुष भी मोटरसाइकिल की जगह साइकिल का उपयोग करते थे, जिसके कारण स्वास्थ्य सही रहता था और अब सुविधाओं के कारण व्यायाम बंद हो गया है, जिसके कारण बीमारों की संख्या भी बढ़ गई है। कहने का तात्पर्य है कि जिसे हम सुख समझते हैं, उस सुख के साथ दुख भी छिपा रहता है और जिसे हम दुख समझते हैं, उसके पीछे सुख छिपा रहता है। लगातार छह।